Solve class 7 mathematics chapter 2 fraction and decimals का Exercise 2.1 का क्वेश्चन 5 से सॉल्व करेंगे, क्योंकि हम लोगों ने पार्ट 1 में 1 से 4 तक सॉल्व कर लिया था बच्चों, और आज की क्लास में क्वेश्चन 5 से हम लोग सॉल्व करेंगे। तो क्या आप लोग रेडी हो पढ़ने के लिए? रेडी हो या नहीं हो ये बताओ हमें। हो? बहुत बढ़िया, थैंक यू सो मच कि आप लोग पढ़ने के लिए रेडी हो यार। आप बहुत मतलब एक अच्छे स्टूडेंट हो, तभी तो आप पार्ट 2 देखने आए हो वीडियो, तो आपका बहुत बहुत वेलकम है। और आप ऐसे ही मेहनत करते रहिए, हम आपके साथ हैं, आपको कोई डाउट नहीं आ सकता। बस आप शर्माना नहीं, मेहनत से पीछे भागना नहीं, फिर आपको कोई रोक नहीं सकता। आप बहुत ही एक अच्छा और इंटेलिजेंट और ब्रिलियंट स्टूडेंट बनकर ही रहोगे। तो ऐसे ही मेरे दोस्त आप लगे रहो, हम आपके साथ हैं आपको हमेशा आगे बढ़ाने के लिए, ठीक है। 5 क्वेश्चन है कि फाइंड, बस फाइंड बोल दिया और आपको बताना है, तो कैसे करेंगे। फाइंड का फर्स्ट प्रश्न है कि 1/2 ऑफ, ऑफ का मतलब आपको पीछे हम बताए थे पार्ट 1 में, ऑफ का मतलब होता है मल्टीपल। क्या होता है? मल्टीपल। तो 1/2 ऑफ फर्स्ट है 24, सेकंड है 46, मतलब 1/2 को मल्टीपल करना एक बार 24 के साथ, 1/2 एक बार 46 के साथ, ठीक है। आइए हम फर्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करके आपको दिखाते हैं कैसे करना है, ठीक है। आ जाओ, क्वेश्चन 5 का ए, यह है 1/2 ऑफ फर्स्ट इसमें है 24 और सेकंड है 46, ओके। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले फर्स्ट को सॉल्व करेंगे। क्या है फर्स्ट के लिए है 24, ऑफ का मतलब क्या होता है मल्टीपल, ऑफ का मतलब क्या होता है मल्टीपल। तो हम यहाँ से क्या कर देंगे, मल्टीपल कर देंगे, किसके साथ, 1/2 के साथ। अब आप कहोगे सर पहले तो 1/2 है ना, उसके बाद तो 24 है, तो 24 यहाँ लिखो ये चाहे यहाँ लिखो, बात एक ही है, ठीक है। इसको डिवाइड कर दो, ये 12 टाइम से डिवाइड हो जाएगा, 12 से और 1 से करेंगे तो ये हमारा 12 आ जाएगा। आया समझ में? सेकंड देखो, सेकंड क्या है, 46 है, तो 46 ऑफ का मतलब होता है मल्टीपल, यह है 1/2 तो 1/2, इसको 2 से डिवाइड करोगे तो 23 टाइम्स में डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। तो 23 से और 1 से करेंगे ना, ये हो जाएगा 23 योर आंसर। फर्स्ट कंप्लीट हो गया ए। अब बी देखते हैं, बी और क्वेश्चन क्या है, बी एक 2/3 ऑफ Two by three of first question eighteen और सेकंड क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन, ये आपका क्वेश्चन है, ठीक है। तो फर्स्ट को सॉल्व करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है एटीन और ऑफ का मतलब होता है मल्टीपल, और ये होगा twenty two by three, three six जा एटीन, सिक्स और टू से मल्टीपल कर देंगे, ये हो जाएगा ट्वेल्व। सेकेंड देखो क्या है, सेकेंड है ट्वेंटी सेवन, तो twenty seven into two by three, three nine जा ट्वेंटी सेवन, नाइन से और टू से करेंगे ये हो जाएगा एटीन, कंप्लीट। अब बी के बाद सी देखो, सी और question three by four of, three by four of first question sixteen और सेकंड क्वेश्चन थर्टी सिक्स, ओके। तो यहाँ देखो फर्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटीन, ऑफ का मतलब होता है multiple, three by four, four four जा क्या हो जाएगा सिक्सटीन, फोर से और थ्री से करेंगे ये भी होगा twelve. Second thirty six, thirty six से और थ्री बाई फोर से कर देना है, तो फोर नाइन जा क्या हो जाएगा थर्टी सिक्स, नाइन से और थ्री से करेंगे ट्वेंटी सेवन। जिनको टेबल याद है ना उनको कोई प्रॉब्लम आ ही नहीं सकता, ठीक है। नेक्स्ट देखो सी के बाद डी, डी और क्वेश्चन है four by five of, four by five of first question twenty और सेकंड क्वेश्चन थर्टी फाइव, ओके। तो फर्स्ट को सॉल्व करते हैं, ये हो जाएगा फोर बाई फाइव, ऑफ का मतलब होता है मल्टीपल और ये ट्वेंटी। ऐसे कहो या कह लो आप ऐसे, जैसे हमने सब सभी क्वेश्चन किया twenty into four by five, कोई अंतर नहीं होगा, ठीक है। फाइव फोर जा ट्वेंटी, फोर फोर जा कितना सिक्सटीन हो जाएगा। Second question thirty five into four by five, five seven जा थर्टी फाइव, सेवन से और फोर से करेंगे ये होगा ट्वेंटी एट your answer. तो देखो हमारा फाइव का जो क्वेश्चन था टू पॉइंट वन का वो कंप्लीट होता है और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को समझ में भी आ गया होगा, कोई डाउट नहीं होगा इस क्वेश्चन में, ठीक है। फाइव कंप्लीट, अब हम सिक्स देखेंगे, ठीक है। आइए इसको हटा लेते हैं, पेज को हम लोग कभी एक साइड लिखा हुआ है एक साइड नहीं, तो इसको यूज कर लेते हैं, ठीक है। आइए क्या है six question, multiply and expresses the mix fraction. अच्छा, इसको क्या करना है, मिक्स fraction में करना है मेरे दोस्त। ओके, तो मिक्स fraction बहुत इजी होता है, जो हम लोग क्वेश्चन थ्री किए थे ना, वही क्वेश्चन फिर से आ गया। ठीक है, कैसे करेंगे, पहले राइट करो सिक्स का first question, three into five integer one by five है, ये आपका क्वेश्चन है। अब देखो तो कैसे करेंगे, थोड़ा सा माइंड तो लगाना होगा। कैसे, इस थ्री को थ्री ही रहने दो और इंटू का इंटू रहने दो। ये जो मिक्स fraction है ना, इसको तोड़ो। यहाँ पर देखो, इसका मतलब होता है इसको दोनों को मल्टीपल, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और ऊपर वाले को ऐड, तो क्या इतना हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स, ये हो गया twenty six by five. Okay, अब यहाँ से क्या करेंगे, थ्री से और ट्वेंटी सिक्स से मल्टीपल करेंगे तो ट्वेंटी सिक्स थ्री जा कितना होता है, आप लोगों को तो टेबल याद नहीं होगा लेकिन मेरे को तो याद है, ट्वेंटी सिक्स थ्री जा होता है सेवेंटी एट और नीचे कितना है फाइव। अब क्या करेंगे, सेवेंटी एट में फाइव से डिवाइड कर देंगे क्वेश्चन थ्री के जैसा। आइए सेवेंटी एट में फाइव से डिवाइड करते हैं, फाइव वन टाइम्स, यहाँ से रिमाइंडर हो जाएगा टू, ऊपर से एट उतारेंगे, फाइव फाइव जा फिफ्टीन, ट्वेंटी फाइव ना, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, रिमाइंडर आ गया थ्री। तो देखो ये जो हमारा कोशेंट होता है उसको पहले लिखा जाता है, ये रिमाइंडर होता है रिमाइंडर को ऊपर लिखा जाता है, जिस नंबर से डिवाइड करते हैं उसको नीचे। तो ये देखो fifteen integer three by five हो गया, क्या आ गया fifteen integer three by five your answer. ठीक है, समझ में आ गया। अब देखो इसका सेकंड क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन क्या है, five into six integer three by four. Okay, तो यहाँ से आगे बढ़ते हैं, फाइव का फाइव इंटू सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर और थ्री ये होगा ट्वेंटी सेवन और डिवाइडेड बाई फोर। तो ट्वेंटी सेवन का टेबल फाइव टाइम्स पढ़ोगे ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा वन हंड्रेड थर्टी फाइव और नीचे कितना है फोर। अब वन हंड्रेड थर्टी फाइव में फोर से डिवाइड कर देंगे। आइए इसको डिवाइड करेंगे वन हंड्रेड थर्टी फाइव में फोर से, तो फोर थ्री जा ट्वेल्व, यहाँ से रिमाइंडर वन, ऊपर से फाइव, फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो रिमाइंडर आ जाएगा थ्री। पहले कोसेंट को लिखेंगे, रिमाइंडर को ऊपर, जिस नंबर से डिवाइड उसको नीचे, इतना आ गया। यहाँ राइट कर लो thirty three integer three by four your answer. Okay, सेकंड हो गया। अब थर्ड देखते हैं। थर्ड क्या है, seven into two integer one by four, seven integer seven into two integer one by four था ना, फोर। इसको करो तो सेवन का सेवन, फोर टू जा एट और वन नाइन, नाइन बाई फोर। अब देखो नाइन सेवन जा कितना हो जाएगा, sixty three divided by four. इसको डिवाइड करो, सिक्सटी थ्री में फोर से डिवाइड, फोर वन टाइम्स, यहाँ से टू और ये थ्री, फोर फाइव जा ट्वेंटी, यहाँ से कितना हो गया थ्री। तो जो कोशेंट होता है उसको पहले लिख लेते हैं, रिमाइंडर को ऊपर, और जिससे डिवाइड करते हैं उसको नीचे। तो ये हो गया fifteen integer three by four your answer. Okay, third हो गया। और फोर देखते हैं। फोर क्वेश्चन क्या है, फोर, अच्छा फोर नहीं है, ए बी सी डी है, A B C D, D देखेंगे। डी है फोर इंटीजर नहीं, four into six integer one by three है। ओके, अब देखो, अब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, फोर का फोर, थ्री सिक्स जा एटीन और one nineteen, nineteen by three. तो नाइनटीन से और फोर से करेंगे, नाइनटीन फोर से करेंगे तो होगा सेवेंटी सिक्स और डिवाइड में थ्री है तो थ्री, सेवेंटी सिक्स में थ्री से डिवाइड कर देंगे। आइए सेवेंटी सिक्स में थ्री से डिवाइड करेंगे, थ्री टू जा सिक्स, यहाँ से रिमाइंडर वन और ये सिक्सटीन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, रिमाइंडर वन। ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, twenty five integer one by three, लिख दो twenty five integer one by three your answer. ठीक है, अब डी के बाद ई देखेंगे। ई क्या है, ये उल्टा हो गया, three integer one by four into six है, है ना। चलो इसको करते हैं, फोर थ्री जा ट्वेल्व और one thirteen, thirteen by four into six, ये कितना हो जाएगा, थर्टीन सिक्स जा, थर्टीन सिक्स जा सेवेंटी एट होता है और नीचे है फोर। ओके, अब क्या करेंगे, इसको देखो हम और इसको स्मॉलेस्ट फॉर्म में कर सकते हैं, इसको टू से डिवाइड करेंगे ना, ये थर्टी नाइन हो जाएगा और इसको टू से करेंगे तो टू हो जाएगा, यानी थर्टी नाइन बाई टू। अब करो इसको तो कितना हो जाएगा, थर्टी नाइन में टू से करेंगे, वन टाइम्स टू वन और नाइन टाइम्स एटीन, यानी one, nineteen integer one by two हो जाएगा, nineteen integer one by two.
ई के बाद एफ, एफ क्या है, three integer two by five into eight है। इसको करते हैं तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन और टू सेवेंटीन हो जाएगा, सेवेंटीन बाई फाइव और यह है एट। तो सेवेंटीन एट जा कितना होता है, ये होता है वन हंड्रेड थर्टी सिक्स और डिवाइड कर देंगे फाइव से। आइए रफ में वन हंड्रेड थर्टी सिक्स में फाइव से डिवाइड करेंगे, फाइव टू जा टेन, यहाँ से थ्री और सिक्स, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, यहाँ से वन, तो twenty seven integer one by five your answer. Twenty seven integer one by five your answer. Okay, I hope कि आप लोग को क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। सिक्स भी बहुत ही इजी था, ठीक है। सिक्स के बाद सेवन देखो, find a one by two of ये बी ये, मतलब कि वही जो क्वेश्चन नंबर आपने फाइव किया था ना, वैसे ही अभी बनने वाला है, ठीक है, कुछ अलग नहीं है। आइए क्वेश्चन सिक्स को भी सॉल्व करते हैं। सेवन को, सेवन है, सेवन का फर्स्ट ए है one by two of first है कि two integer three by four और सेकंड है four integer two by nine. Okay, आइए इसको सॉल्व करते हैं। इजी है, बहुत इजी है। फर्स्ट को सॉल्व करते हैं, वन बाई टू है तो वन बाई टू, ऑफ का मतलब होता है मल्टीपल, और two integer three by four. तो देखो वन बाई टू इस इंटीजर को ब्रेक करेंगे तो फोर टू जा एट, एट थ्री जा इलेवन, इलेवन बाई फोर हो गया। इसको डिवाइड करो, मल्टीपल कर दो, वन से और इलेवन से इलेवन, और फोर से एट में करेंगे, टू में तो एट हो जाएगा। अब इलेवन में एट को क्या करेंगे, इंटीजर में चेंज करेंगे, क्योंकि इंटीजर में आपका क्वेश्चन है। तो इलेवन में, इलेवन में एट से डिवाइड करेंगे, वन टाइम्स ये थ्री हो जाएगा, one integer three by eight हो जाएगा, one integer three by eight. आप लोग को इंटीजर में अब तो करने आ गया होगा, मेरे को पता है, ठीक है। Second question, one by two into four integer two by nine, तो वन बाई टू इसको ब्रेक करेंगे, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स और three two thirty eight by nine, one से और थर्टी एट से थर्टी एट और ये हो जाएगा एटीन, थर्टी एट में एटीन से कर देंगे, थर्टी एट में एटीन से कितना हो जाएगा, एटीन टू जा थर्टी सिक्स और यहाँ से two, two integer two by eighteen your answer, two integer two by eighteen your answer, ठीक है। अब बी देखेंगे, ये तो ए का था, अब बी का देखेंगे। बी क्या है, five by eight of, five by eight of first three integer five by six, second nine integer two by three. Okay, तो अब इसको देखो, यहाँ पर first five by eight of का मतलब मल्टीपल, और ये three integer five by six, five by eight into ये देखो सिक्स थ्री जा एटीन, एटीन और फाइव को ऐड कर देंगे, ये हो जाएगा twenty three, twenty three by six. अब इसको करेंगे ट्वेंटी थ्री फाइव जा वन हंड्रेड फिफ्टीन और एट सिक्स जा फोर्टी एट, इसको डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा वन हंड्रेड फिफ्टीन और फोर्टी एट से टू टाइम्स हो जाएगा नाइन्टी सिक्स, यहाँ से करेंगे तो कितना होगा, ये हो जाएगा नाइन, तो ये हो जाएगा two integer nine by forty eight. Okay, nine नहीं एटीन होगा ना, क्योंकि टेन हुआ तो ये वन नाइनटीन होगा, ये हो जाएगा two integer nineteen by forty eight. Second इसका कैसे होगा, five by eight into nine integer two by three, तो ये होगा five by eight into twenty seven और two twenty nine, twenty nine by three, तो ट्वेंटी नाइन फाइव जा कितना होता है वन हंड्रेड फोर्टी फाइव और एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, इसको डिवाइड करो वन हंड्रेड फोर्टी फाइव में कितना से करना है ट्वेंटी फोर से, कितने टाइम जाएगा ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी सिक्स टाइम्स में चल जाएगा, ट्वेंटी सिक्स टाइम में वन हंड्रेड फोर्टी फोर, ठीक है, इतना हो जाएगा। तो यहाँ से कितना वन आ जाएगा, तो sixteen six integer six integer one by twenty four, six integer one by twenty four your answer. देखो कितना इजी है, आप लोग को मिक्स fraction तो आ गया ना, तो फिर आपको कोई दिक्कत हो ही नहीं सकता, ठीक है, ये सब बहुत ईजी होता है। ये था ये क्वेश्चन। अब एट नंबर देखो, एट को हम पहले से लिखे हैं, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पर अच्छे से दिखेगा नहीं तो हम इसलिए पहले से यहाँ पर राइट कर लिए हैं, ध्यान देना। पहले क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ो। Vidya and Pratap went for a picnic, Vidya और प्रताप एक पिकनिक पर जा रहे हैं। Their mother, उसकी माँ जो है, give them a water बोतल, उसकी माँ एक बोतल दी वाटर के लिए। That content five litres of water, उस बोतल में फाइव लीटर्स पानी था। Vidya consume two by five of the water, मतलब पूरे फाइव लीटर का विद्या जो है टू बाई फाइव लीटर्स ले ली। Pratap consume the remaining water, अब जो बच गया वो प्रताप ले लिया। तो आपको बताना है कि how much water did Vidya drink. अब बताओ आप कि फाइव लीटर में टू बाई फाइव वो ले ली विद्या, तो उसके पास कितने लीटर पानी हुआ, विद्या का बताना है। और सेकंड क्वेश्चन की what fraction of the total quantity of the water this Pratap drink. अब ये बताना है कि बताओ कि जब विद्या तो मान लो कि जितना लीटर पी होगी वो तो निकल जाएगा, तो उसके बाद पता चल जाएगा कितना प्रताप के पास है, लेकिन प्रताप के पास जो लीटर है उसको किस में करना है, fraction में करना है, मतलब उल्टा है दोनों का। तो पहले हम पता करते हैं विद्या कितना लीटर पानी पी है, ठीक है। इसका Solution देखो बहुत ईजी है, ध्यान से देखना, ठीक है। सबसे पहले लिखेंगे जो गिवन है, क्या गिवन है, total, total quantity, total quantity of water, total quantity of water in बोतल कितना है, 5 लीटर्स, कितना है, 5 लीटर्स। ओके, तो सबसे पहले हम नंबर 1 आपका क्वेश्चन है विद्या कितना पी है ना, विद्या कंज्यूम कितना है, two by five, two by five कितने का, 5 लीटर का, तो two by five of, two by five of कितना, आ, 5 लीटर्स, 5 लीटर। इसको सॉल्व कर दो तो टू बाई फाइव का टू बाई फाइव, ऑफ का मतलब मल्टीपल और फाइव का फाइव, फाइव फाइव कैंसिल, कितना आ गया 2 लीटर। 2 लीटर जो विद्या क्या की है, पानी कंज्यूम की है, ठीक है। तो लिख देंगे कि इस प्रकार 10 विद्या, विद्या ड्रैंक, ड्रिंक नहीं लिखते हैं, ड्रंक लिखते हैं, ठीक है, drank 2 litres water from the बोतल, फ्रॉम the बोतल। ओके, विद्या का तो पता चल गया। अब देखेंगे कि इसका कितना, 5 लीटर में 2 लीटर ये पी गई, तो हमें पता चला कि प्रताप कितना पिया होगा, 3 लीटर। तो चलो हम लिखेंगे second question, Pratap, Pratap consume, Pratap consume कितना हो जाएगा, वो पूरे बोतल का, पूरे बोतल कितना था 1, उसमें से दिव्या कितना पी गई है 2/5, यही मतलब हुआ ना, पूरे बोतल का 2/5 कितना पी विद्या। तो यहाँ से इसका कितना हो जाएगा, लिख देंगे पार्ट ऑफ बोतल, पार्ट ऑफ बोतल। इसको करो तो क्या होगा, 1 में से 2/5 करेंगे, हम आते हैं रफ पेज में, 1 में से 2/5 करेंगे, यहाँ पर कुछ नहीं तो 1, यहाँ से हो जाएगा 1 और 5 कैल्शियम 5, तो 5 में से 2 जाएगा, यानी कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका 3/5, कितना आ जाएगा 3/5 आ जाएगा। यहाँ क्या लिखेंगे कि 3/5 part of बोतल, थ्री पार्ट ऑफ बोतल। ओके, प्रताप कितना यूज किया है, थ्री बाई फाइव पार्ट किया है। अब इसको ही बताना है कितना लीटर, थ्री बाई फाइव का कितना लीटर होगा, तो बता देते हैं। लिखेंगे प्रताप विद्या जैसा, Pratap consume three by five of five litre, five litre water. तो क्या हो जाएगा, थ्री बाई फाइव का थ्री बाई फाइव और फाइव लीटर है तो फाइव फाइव कैंसिल, यानी ये कितना लिया है थ्री लीटर, हमने निकाल कर बता दिया। ठीक है, तो लास्ट में इसको fraction बताना था, थ्री बाई फाइव वाला लिख देंगे पार्ट, लिखेंगे इस प्रकार दस Pratap, Pratap drank three by five part of, part of total quantity, total quantity of water. Your answer. I hope कि आप लोग को क्लास अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो वीडियो को जितना हो सके अपने फ्रेंड सर्कल में बताइए कि हम लोग Carb ACADEMY से पढ़ते हैं, तो कम से कम अपने फाइव फ्रेंड्स के पास इसको शेयर करो। ठीक है, जाकर क्लास में बताना। ओके, इतना कर सकते हो ना मेरे लिए। आप लोग के लिए हम बहुत मेहनत करेंगे अभी, और बहुत मेहनत करिए आप भी, बहुत आपको आगे जाना है। ठीक है, हम आपके साथ हैं, जो डाउट दिक्कत होता है आप ज़रूर पूछिए हमसे। ठीक है, चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.